जनली MCQ-based किसे वी competitive exam दित्यारी करनी हो वेता ये rules universally पक्का हो गया है इंडिया विच खास्त औरते के previous paper जरूर कंसर्ट किते जाने ठीक प्रिवियस पेपर कंसर्ट ना ये rule गलत नहीं है काफी हद तक ठीक है पर जाने जरूरी है कि पेपर सेटिंग विच चेंज आवे ता नेचुली है कि MCQ दी quality विच वी चेंज आवेगा जेता नेशनल लेवल दी गल करनी हो वेता नेशनल एजुकेशन पॉलिसी दा रेफरें दी गल कर रहे हैं ते के ओस विच आणवाला पी जिन्ने वी ए शिफ्ट नी इस तो अगे वी जिन्ने पी एस्ट्रेक्ट आने ने ओदे विच क्वालिटी चेंज एंसी क्वालिटी चेंज के हो जी हो सकती है ते ओ उस दे कही इंडिकेटर में ए जानना लेई ए ए अनलेसि पिछले पेपर दी क्वालिटी जिना तो बच्चे तुसी त्यारी कर रहे हो ओ किस तरह देने ठीक नार्मली उस नो ही 90% 80% क्राटीरिया पिछले पेपर नो ही बनाया जानता हां जे कर बच्चेयां को टाइम कट होवे ता हर हालत वेच्चों प्रीविएस पेपर ही हल कर द दी है इसलिए टीचर यूट्यूबर जान जिना को भी कोचिंग तुसी लेने में ओ की दे अदार ते राइट अंसर ते फोकस करन दी कोशिश कर देया ते जही से टेंडनसी जो पेपर देनवालियां दी कैंडिडेट्स दी हूं दी है इस दे बावजूद भी कहियां ने त इन चार पांच शे वार भी पेपर देता है लेकिन पास क्यों नहीं होया कारण रेफ्लेक्शन नहीं असी कर दे सब तो वंड़ा करन है ठीक मैं सिर्फ एक एगल करांगा कि पंजाब दे टी ये टी दे पेपर दी क्वालिटी की सी पेपर सेटर किहो जै ने उना दे अदार क्योंकि काफी क्वालिटेटिव चेंज आ चुक्के हैं पर तुसी अजय तक त्यारी पिछले पेपर दे उताबक ही कर रहे हैं पहला क्रेटीरिया है कि M.C.Q. जो तुसी त्यारी कर दे हो जो तुसी त्यारी कर दे हो ब्लूम्ट दे क्वेश्चन भी तो आनो आंदे दे इस तो बिना नहीं हो सकता रिमेंब्रिंग लुएस लेवल अंडर्स्टेंडिंग सेकंड लेवल अप्लाइंग नेक्स्ट लेवल अगले तिन लेवल बारे तक कोई सोच ही नहीं सकता M.C.Q. क्वेश्चन जो दो है ठी क्योंकि तुसी अप्लाई करना है अपने नॉलेज नो ताहीं अच्छे टीचर बनोगे अच्छे लर्नर पैदा करोगे अच्छा पंजाब दी है चुकेशन होएगी ठीक असी चौन लेवल नहीं है कि टीचर साथा इस लेवल ना क्रेटिंग लेवल ना होवे तो असी M.C. M.C. क्यों नो चूज किता है कि अच्छे टीचर किस तरह सेलेक्ट करने हैं बैड विच डीलेड विच किन्ने अटेंडिंग टनेंसी है किन्ने नॉन अटेंडिंग डमी स्टूटिंट है तो उसे खुद जान दे हो जदो ओ चीज एथे डवल पोने सी ओ लगपग 90 इस तो इलाबा सुन साड़े को क्रेटीरिया बचया है एंसी क्यों चे एप्लिकेशन लेवल दे कोश्चन आने चाहिए सी मैक्सिमम जेड़े की लगपग 0 ने जेवांगों तुसी अप्लिकेशन लेवल दे कोगे और अप्लिकेशन लेवल दे नियों अंडेस्टेंग ते 95% वैसे मैं ता 95 90% remembering level से उसी facts नो रिकाल करना हुदा जस्ट बीसिक concept में मीनिंग पता होने चाहिए पांज पर सेंट तो ज्यादा वैसे मैं हो question रखता है जिड़े blooms भी निदा सक्या कई question P test P test P test which इस तरह दे आ है की की करके what करके question पुछेगे ने जिड़े जवाव ह ना ते ना येस ने नो दे विच्छ हुंदा है, मैं एक्जांपल वो मिन्हों दुबारा मिलिया नी, मिन्हों मैं वो कॉश्चन एवेलुएट कीते हैं, ते जे कर पेपर कंस्रेक्टर नो ए नी पता के येस नो वाला कोई आंसर बन रिया है, कॉश्चन बन रिया है, इस दी किस तरह दे टीचर स्लेक्ट करांगे, जहां किस तरह दा पेपर होईगा, उन्हें देख दे हां, कि ये डिया है, एक पेपर है, फॉर एग्जांपल साड़े को क्राटीरिया की है, कि इस दी क्वालिटी साड़े को रिमेंब्रिंग दा दी, लुएस लेवल दी है, जदो सा क्यों कंस्ट्रक्टर रिमेंब्रिंग ग्लूम दी, लोएस लेवल ते ही जी रहे हैं, इट मींज के उना नो, कोल, उस्किल नहीं है, जेडी, एमसी क्यों क्यों क्वाश्चन बना उनलिच चाही दी है, जा एप्लिकेशन ते अंडर्स्टैनिंग वाले क्वाले क्वाश्च इस नाट, ठीक, एक जदो ऐस तरह दे क्वाश्चन बन दे हैं, इस मेंज के ओट कंस्ट्रक्टर ने, एमसी कोई क्वाश्च्टर ने उसते टाइम ने लगाया, यह वाले क्वाश्चन असान हों देने, दूसरा, अल अफ दी अबव बार बार रिपीट हो रहा है, नन अफ बार बार रिपीट हो रहा है, एक उश्चार एक टूसे देखनियां देखो, नन अफ दीजर, नन अफ दीजर, नन अफ दीजर, नन अफ दीजर, नन अफ दीर, फिजर." इना विच्चो कोई नहीं ठीक ए लगाकार में दिखा रहे हैं जब और टोटल अनल्सिस करना है तक बहुत ज़्यादा नन उफ भी खोड़ों बार बार इनिय ज्यादा ऐप्शन वर्तियन जा दिया है एक आप्शन क्योंकि चिदो ट्रेनिंग दिनने हैं एम सी क्यों कंस्ट्थर्क्शन दी मैं ट्रेनिंग दिनना है खुद बिनाना है है अपने पी एच डी वाले नों गाइड करना है दूसरे पी अच्वी वाले यह जड़ें एंसी की कॉस्चन जड़ें एवैलूएट कर दें हां आसी सानों बड़ा टाइम लगदा है टाइम कर दिमें काम है पर जदो एक कॉस्चन बंदे हैं इस तो यह पता लगदा है कि पीपर सेटर बहुत ज्यादा कट ट ज τις अरत तूसी पीपर सेटरैंपीछले पीपर संटिंग घड़े हो फ्इस से लैबलभी नैचुली रिमेंबर इंब्र डी लोइस्व लैबल दी तयारी करोगी गयेsoonं कूँकी अंडेसटथ्सांडिश्याडी यتهति यारी करिया जाह है कर लीन नवे इन्ढयक एंगना आसक पिछले किसी कितियों question चक देने, जद तक तुसी question बनाओन दे, काविल नहीं हो जान दे, तद तक तुसी application level तक दी त्यारी नहीं करवा सकते, एक गल नोट करना ली है, ठीक, ते जे इस तरह दी त्यारी तुसी कर रहे हो, ते, अच्छा तीसरा गल, तीसरी गल, बहुत के time consumed, एक MC को question इननी जल्दी बनदा है, खड़े-खड़े, मतलब जदो, जिस भी people, जिसनो responsibility दित्ती जान दी है, कि तो अन्नो इस state दे, तीचे अच्छे select करन ले, इनने question बना ओली दित्ते जान दे हैं, ते, ओ जिम्मेवारी इन्नो खड़े-खड़े ने बाया जान दा ह के एक दम question बढ़े, सिर्फ जान ता book चो net तो एक दम meaning दित्ते जान दे हैं, जा already होना को जड़ी knowledge है, उस दे बारे simple simple पुछ लिया जान दा है, यह नहीं दिखे जान दा कि एक किस तरह दी, किस level दी, एक question evaluation करेगा, कई question इस तरह दे हुंदे हैं, कि जिना दो knowledge हुंदी है, वो answer में दे पुंदे, जिड़े को knowledge नहीं है, वो answer दे पुंदे है, इसनो negative discrimination दे हैं, जा है question हमेशा किसे कौम दा बेडा गर कर लें, बहुत बहुत contribute कर सकते हैं, तीसे, चौती चीज है कि paper level की है, जा national level दे paper देखिए, ते state level दे compare करिए, पंजाब दे सेंटर, सी टेटरों compare करिए, ते state level दा very low, very low paper compare किता जा सब्दा है, वो very low ने विच contributor के ना दी है, कि तो पता लगदा है, ये MCQ constructor दी है, जहां head दी है, जेसनो total जिम्मेवारी देती जान दी है, कि तो उसी paper सेट करवाने हैं, हुन तो जानना की जरूरी है, कि जिड़ा प्रवर्तन आ चुका है है, ओस दे नाल, एक quality change आहां है, मैं थे national policy दी गल नहीं कर रहे हैं, मैं just गल कर रहे हैं, कि जिड़ा दबदवा ये बन चुका है, ये YouTube तो एनना feedback जा चुकी है, कि paper question ऐस तरह दे बने हैं, naturally authority conscious हो चुकी हो भी और paper setter, जेड़ी में गल है, काफी देर पहला में बदल चुक प्रीएस हैड के हो जाए सन, उना दा comparison जे brief विच करना होवे, कि ए knowledgeable सन, जेड़े पहला सन, no, कि होन बाले हन, yes, understanding of measurement, measurement एक area है, एक discipline है, जेड़े विच MCQ question जा, evaluation जा, examination भारे in-depth knowledge हों दी है, ते best MCQ कि में बनाया जाए जाए प्रिंसिपल्स, रूल्स केड़े ने, ओ एक्सपर्ट नो पता हुन रहा है, यूजी सी लेवल दे जेड़े question बन दे हम, ओ दे विच ओ एक्सपर्ट शामल हुन दे है, लेकिन पंजाब विच ए जेड़े टीम पहला बनांदी सी, ओ उना नो ए ज्ञान नहीं सी, ठीक एकी प्राने जेड़े head सी, जेड़े टोटल जिन्मेवारी मिली सी, कि ओए educationist सी नहीं, ओए educationist ही नहीं सी, कमाल दीगल है, कि ओना ना गोल education जा improvement सी नहीं, शायद money हो सकता है, मैं question दी, nature तो साफ सपष्ट दस रहा है, अच्छा, resources होना को सी नहीं सी, जे एक कुछ भी नही सी, जे ए तबदीली हो चुकी है, ए आन वाला पी एस टेक्ट दस देगा, जा उस तो अगले वाला पी एस टेक्ट दस देगा, कि क्वालिटी चेंज आये हैं, जे ता, जे हे ही question repeat हों देगा, इट मींज ओ चेंज नहीं आया, पर मेरे मताबक को चेंज आ चुका है, present head for knowledgeableable, जे ओ एक्सपर्ट में थिटिक लग रहा है, positive हो रहा है, understanding of agreement या सिथिव टिक हो रहा है, ती जड़े के educationist ने, हां जी, educationist ने, क्योंकि जेडी तबदीली आ रही है, उदे वेच जेडी policy बन रही है, उदे वेच इस सब कुछ सपस्ट है, लेकिन तो अनूँ ए हजे शायद हां, उना का goal, goal, better education है, ठीक, उना को resources, resources भीन, ऐसे teacher, teacher, educator या, जो high level दे, educationist, जेडे education ना, subject ना, जुड़े होई हन, जेडिया, languages हन, Hindi, English, Punjabi, Maths, environment, जेडे की subject हन, उना दे, expert, उना को अवेलेबन हन, जे, इस head change आना, जेना को वो 5-5 criteria है, जेडे, पिछले head को नहीं सी, ताँ, एदा मतलब है, के MCQ quality दा, चेंज, ए, आना बंदा है, के जिते पहले, remembering level दे ही, major question सी, मैं नहीं कह रहा है, के सारे application दे, understanding दे आजान गे, इस गल नोड कर ले आना चाहिदा है, remembering level दे question एनने ज्यादा संज थे 95% जा 90% सी, उत्थे होन, understanding दे application दे होन, दी probability बहुत ज्यादा वद जान दी है, जे दुसी त्यारी remembering level दी कीती है, तो naturally ए है, के तो अनू challenge और वाले PS TET paper विच ए ज्यादा मिलेगा, जिस तरह C TET विच भी जिस तरह अमीद कीती जन्दी से होना दा, exemplar C TET दा देखो, के के हो जे paper question होन, ओन गे, क्योंकि उत्थे इन्विलेंस, national education policy 2020 दा C TET विच है, लेगि PS TET विच national policy दा कोई, जे तक, हाँ, indirect influence है, क्योंकि जेडे educationist कोल होने responsibility जा रही है, वो understand कर देने national education policy नो, ठीक, पर जे एक्जांपलर दुसी compare करो, तो बिसी TET दा exemplar, बहुत ही understanding दे application level दा है, लेकिन हाले एकदम change नहीं आया, slightly better होन दी, उदर भी आस है, इसे तरह slightly better PS TET दे होन दी आस है, mean, for example, 90% remembering दे C, understanding दे बहुत कट दे, अंदाजा ये आ सकता है, के 15% higher जो level दे question है, application दे understanding दे, वो बदन गे, situation based बदन गे, generally paper center अच्छे चुने जाने चाहिए हैं, हाँ, उथे गरबढ़ होन की हो सकती है, उथे गरबढ़ होन ये हो सकती है, के जित्थे मानलो इना कोई चाहर quality है, इस head ने सारे question आप निगनों ने, इना ने तरह अग्यों distribute करने हों दे है, जी गर ए अग्यों distribute करने हैं, जिने भी number of subject expert नो, होन सार नो ये नी पता कि ए subject expert, इस questions रेडे मनलो 2, 4, 5, 8, 10 questions नो मिल दे हन, उना नो बना on late time पूरा दे हन, की पूरे sincere हन, ठीक है, की study करके बनांदे हन, की उना दू MCQ दी, सारे नो knowledge है, सारे sectors नो, ऐस तरह नहीं होएगा, पहले step विच, जिनने ए हैड अच्छे अनो जिम्मेवारी देएगा, चोन के देएगा, इस नहीं है, की probability, 10 तो V percent probability है, की paper दार, complexity level, जा understanding level दे question, जा application level दे question, बनाड़े, ठीक, क्योंकि probability है, जो paper setter नमे होंगे, पेपर सेक्टर सारे नमे होंगे, एक गल, दू समझ जाना चाहिदा है, जे paper setter नमे होंगे, इना दे विच्चों जरूरी नहीं है, की सारे 100% export अपने contribution पॉजटिव करनगे, हाँ जे इना दे विच्चों 10, 15, 30, 40% भी अच्छा पे कर दे हैं, ठीक है, ते पी-एस-टेक्ट दे quality मच बेटर होएगी, तो पी-एस-टेक्ट लेई हजे भी तो नो यह हदायत है, की concepts दे, sorry, MCQ दे right answer दे सिद्धे जान नालो, उस पे critical questions दी, जड़ी evaluation करके, उनों दी concepts दा comparison करके, एक theory दा, दूसरी theory ना difference देखके, नमे situation, नमे situation based, जवे मैं mock test पाया सी हुने, उदे विचे 10 questions पाया सी, नाल, फिर तुसी उसे जवाब दे सकते हो, उस तो बाद उदी explanation देती है, वो explanation भी तो अनों दस्येगी के concept कित्थो बनदा है, इदे विच की मैं नमा सिख्या, जदो जे कर दो अड़ा answer गरत हुनदा है, तुसी explanation बाद सुनदे हो, ता भी learning होगी, जे कर तुसी right answer पे पहुंच जानदे हो, इट मिंस तो अनों अपनी accuracy दा knowledge दा पता लगदा है, प्लस reinforcement मिल दी है, तुसी mock test वाली वीडियो देख सकते हो, ओ ओ ओ ओ ओ जिनने भी question मैं खुद बनाके पांदा हां, ओ question मेरी कौशिश है, ओ understanding पर application level दी, वद question हो, ठीक, जो मेरी हिदायत तो अनों, मेरी direction ए है, के जिड़ी N.C.Q. दी त्यारी तुसी कर रहे हो, ओ सिर्फ remembering level दे recall, fact दे basic concept दे ना बैठे रो, उस दे concept दी understanding दे ओस दी नमी situation जे application, problem solving वाले question भी solve करो, सानों अच्छे teacher चाहिए है, सानों सिर्फ P.S.T.C.T.C.T. clear वाले candidate नी चाहिए है, जेकर अच्छा nation क्योंकि एक दिन इना teachers विच्चों ही तो आड़े बच्चेयानों तीच कीता जाना है, जे तुसी चौन दे हो, जे तुसी अपने तरमनों मान दे हो, जिते असी बहुत सानों अच्छे teacher चाहिए है, सिर्फ P.S.T.C.T.C.T. नी ओदे ले अच्छे MCQ चाहिए है, अच्छे MCQ बढ़न के ताह तुसी ही अच्छी तियारी करोगे, मैं कहना है, आज ही अच्छी तियारी शुरू कर दे हो, ताह जो तुसी मान ना कहा सको कि ऐसी सिर्फ P.S.T.C.T. अच्छे क्रेटर है, अच्छा teacher अच्छा क्रेटर होनता है, ताहिए उन्नों शायद, नेशनल बिल्डर क्या जानदा है, जान सी, देख दे हाँ, इस तरह दे, नेशनल, नेशन बिल्डर सानों क्विक्विच मिल देने, जान MCQ दे राइट आंसर लबड़ वाले ही मिलते ह थैंक यू